हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों में उल्टियाँ दस्त से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है, अगर बच्चे की एज जो है वो जन्म से लेके 11 साल का बच्चा है तो उसमें हमें कौन सी दवाई लेनी है और उसकी कितनी जो है डोज लेनी है, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि हमें दवाई कौन सी लेनी है। तो जो कॉमनली यूज़ होने वाली दवाई है वो है Ondansetron. ये syrup के फॉर्म में भी मिलता है और टैबलेट के फॉर्म में भी मिल जाता है। तो कॉमन जो यूज़ होने वाले ब्रांड हैं वो है एमसेट हो गया। तो एमसेट की हमें टैबलेट भी मिल जाती है फोर एम जी की और syrup भी मिलती है जो कि टू एम जी होती है पर फाइव एम एल। तो नेक्स्ट देखेंगे ONDEM जो है ये भी एक बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है। तो इसका भी जो है हमें syrup भी मिल जाता है और साथ साथ में इसकी टैबलेट भी मिल जाती है। और उसके साथ जो और अदर जो कॉमन ब्रांड है वो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। Ondet, तो इसका प्राइस है थर्टी टू रुपीज़ syrup का। फिर है ऑन डेटी विक जो है इसका thirty three point three eight है, ये भी syrup है और इसकी टैबलेट भी आती है सेम नेम के साथ में। नेक्स्ट जो है वो वोमिटासर है, इसका two M G five M L syrup जो आता है वो आता है थर्टी थ्री रुपीज़ का। फिर है नो एम नो एम, इसका भी two M G five M L syrup जो आता है वो आता है थर्टी फोर रुपीज़ का। ऑन सेंट जो एम डी, ये भी एक syrup है और इसका भी टू एम जी पर एम एल जो है पर फाइव एम एल syrup जो है वो आता है। तो इसमें से आप कोई भी ब्रांड की syrup जो है वो ले सकते हैं, आसानी से मार्केट से मिल जाती है। तो आप जो है आपसे यही गुजारिश है कि आप प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही मेडिसिन को लें। तो अगर कभी इमरजेंसी में लेनी भी पड़ जाए तो आप इसमें से कोई भी एक ब्रांड की जो है मेडिसिन ले सकते हो। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके यूजेस क्या होते हैं Ondansetron के। तो अगर vomiting है, अगर उल्टियाँ हो रही हैं, दस्त हो रहे हैं तो उसमें इसका यूज़ किया जाता है। नौशिया, अगर बार बार उल्टी करने का मन कर रहा है, उल्टी नहीं भी होती है तो उस उस कंडीशन में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। मोशन सिकनेस होती है, जब ट्रैवल करता है बच्चा तो उस टाइम पे जो गाड़ी पे ट्रैवल करता है तो वो उल्टियाँ करता है या उसका उल्टी करने का मन करता है। तो जब भी आप ट्रैवल करने जाए जा रहे हों, यानी कि आधे एक घंटे पहले जो है आप इसका यूज़ कर लें, तो उसके बाद जो है आपको ट्रैवल करते दौरान जो है उल्टियाँ नहीं होंगी। तो इसकी डोज की बात कर लेते हैं। तो avoid use of ondansetron in child less than six month. तो आपको अवॉइड करना है अगर बच्चे की एज जो है वो छः मंथ से कम है तो उसमें आपको इसका यूज़ नहीं करना है। अगर बहुत ही सीवियर कंडीशन है, उल्टियाँ नहीं रुक रुक रही हों तो उस कंडीशन में आप जो है थोड़ी सी डोज इसकी ले सकते हो, वो भी जो है स्ट्रांगली प्रिस्क्राइब अगर डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है और अंडर सुपरविज़न ही आपको जो है इसकी डोज लेनी है। तो उसके बाद हम बात करेंगे अगर चाइल्ड की एज जो है वो सिक्स मंथ से लेके वन ईयर है, उसका वेट अगर एट के जी से लेके इलेवन के जी तक है तो आपको three point seven five M L जो है उसको syrup देनी है। तो जो इसकी कैप होती है तो कैप पे जो है सिंपली मेंशन रहता है 3.75 ml, वहाँ तक आपको फिल करके जो है ये कैप देनी होती है। ये जो ढक्कन होता है साथ में इसको फिल करके देना होता है। तो नेक्स्ट बात करेंगे, अगर बच्चे की एज एक साल से लेके डेढ़ साल के बीच में है, अगर उसका वेट जो है 11 से लेके 13 केजी है तो उसको आपको 4.5 ml देनी है। तो 4.5 ml भी मेंशन रहता है कैप पे, तो वहाँ पे आप जो है निशान देख लें 4.5 ml का, वहाँ तक आपको फिल करके जो है ढक्कन देना होता है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे, अगर बच्चे की एज डेढ़ एक से लेकर डेढ़ साल है तो वहाँ पे आप जो है आधी टैबलेट का भी यूज़ कर सकते हैं। आधे से थोड़ी कम टैबलेट जो है वो आप बच्चे को दे सकते हैं। अगर आपके पास सिर्फ नहीं भी है तो बच्चे को आप टैबलेट का भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे, अगर डेढ़ साल से लेकर दो साल का बच्चा है, उसका वेट अगर तेरह से पंद्रह के जी है तो आपको five point two five M L देनी है। अगर आप फाइव एम एल भी देंगे तो तब भी काम चल जाएगा। तो वहाँ पे भी आप जो है हाफ टैबलेट का यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास सिरप अवेलेबल नहीं है। तो फर्स्टली आपको जो है वो सिरप ही देनी है। अगर किस कंडीशन में अगर सिरप नहीं भी होती है तो फिर आप जो है टैबलेट का यूज़ कर सकते हो, हाफ से थोड़ी कम ही देनी है। नेक्स्ट जो है वो टू से थ्री ईयर का अगर चाइल्ड है तो वहाँ पे अगर उसका वेट थर्टीन से लेके सिक्सटीन के जी है तो इस कंडीशन में आपको फाइव पॉइंट फाइव एम एल देनी है। तो फाइव एम एल जो मेंशन रहता है कैप पे उससे थोड़ा सा ज़्यादा दे देनी है। एक जो है थोड़ा सा लाइन जो अबव होती है, अगर 5.5 एम एल मेंशन होता है कैप पे तो वहाँ तक आप दे सकते हो। तो नेक्स्ट देखेंगे, अगर टैबलेट है आपके पास तो दो साल से लेके तीन साल का चाइल्ड है तो उसमें भी आप हाफ टैबलेट का यूज़ कर सकते हो। तो कई बार क्या होता है कि जो चाइल्ड होते हैं उनका वेट जो है वो कम होता है उनके एज के अकॉर्डिंग, उनकी जो एज है वो तो ज़्यादा होती है मगर उनका वेट कम होता है। तो उस कंडीशन में आपको जो है वेट को देख के उनको डोज देनी है। चाहे उनकी एज ज़्यादा भी है, अगर उनका वेट कम है तो उस कंडीशन में आपको जो है वेट के अकॉर्डिंग जो है डोज देनी है। नेक्स्ट अगर थ्री से लेके फोर ईयर का चाइल्ड है तो उसमें आपको 16 से 19 केजी तक उसका वेट होना चाहिए अगर वो हेल्दी चाइल्ड है। अगर उसका वेट कम है तो फिर उसको कम वेट के अकॉर्डिंग ही डोज देनी है। तो उसमें आपको अगर तीन से चार साल का बच्चा है तो आप six point seven five M L दे सकते हो। नेक्स्ट देखेंगे, अगर टैबलेट है तो हाफ टैबलेट का यूज़ कर सकते हो। अगर फोर से लेके फाइव सा फाइव ईयर का चाइल्ड है तो वहाँ पे आपको जो है six point five seven five M L ही देनी है। तो फिर जो है नेक्स्ट अगर हम देखें तो फोर से फाइव ईयर का अगर चाइल्ड है तो हाफ टैबलेट का यूज़ कर सकते हो। तो आप जो है अपनी स्क्रीन को पॉज करके भी जो है देख सकते हो। हम थोड़ा वीडियो को फास्ट करेंगे। फाइव से लेके अगर सिक्स ईयर का चाइल्ड है, उसका वेट अगर ट्वेंटी टू से लेके ट्वेंटी फोर है तो आपको eight point five L five M L देनी है, जो कैप पे मेंशन होगा निशान वहाँ तक फिल करके देनी है। नेक्स्ट आप हाफ टैबलेट का भी यूज़ कर सकते हो।
अगर सिक्स से लेके सेवन ईयर का चाइल्ड है तो आपको ख़ास ध्यान जो है वो वेट का रखना है। अगर वेट कम है तो फिर उसको कम वेट के अकॉर्डिंग ही डोज देनी है। मान लीजिए अगर चाइल्ड की एज सिक्स से सेवन ईयर भी है मगर उसका वेट ट्वेंटी फाइव से कम है तो फिर आपको जो है उधर उसको 8.5 ml ही डोज देनी है अगर उसका वेट 25 से कम है। अगर उसका वेट जो है वो 22 से लेकर 24 भी फोर है तो आपको 8.5 ml देनी है, चाहे उसकी एज छः से लेकर सात साल भी होगी। तो नेक्स्ट हम देखेंगे तो आप सिक्स से लेके सेवन ईयर का अगर चाइल्ड है वहाँ पे आपको थ्री बाई फोर जो है टैबलेट यूज़ करनी है। इसका मतलब हुआ कि आपको टैबलेट के चार हिस्से करने हैं और उसमें से जो तीसरा हिस्सा होगा उतनी टैबलेट उसको चाइल्ड को दे देनी है। नेक्स्ट देखेंगे सेवन से लेके अगर नाइन ईयर का चाइल्ड है तो उसमें आपको इलेवन एम एल जो है वो डोज देनी है। वेट भी आप देख सकते हो, वेट का आपको खास ध्यान रखना है। तो टैबलेट जो है वो थ्री बाई फोर ही यूज़ करनी है। नेक्स्ट अगर नाइन से लेके इलेवन ईयर का चाइल्ड है तो वहाँ पे आपको जो है पूरी एक फुल टैबलेट यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपके पास सिरप है तो आपको जो है पूरे दो ढक्कन फिल करके जो है सिरप देनी है उसको फाइव फाइव एम एल। तो इसी के साथ हम अभी बात करेंगे एंड में कि मैक्सिमम डोज आपको कितनी देनी है। तो आपको हमेशा ये जो Ondansetron जो उल्टियों के लिए, vomiting के लिए टैबलेट या सिरप है तो इसको half an hour before the meal ही देना है। हमेशा खाना खाने से आधा घंटे पहले जो है ये देनी है। और मैक्सिमम आपको सिर्फ दिन में तीन ही डोज देनी है। मान लीजिए अगर पहली बार देने में अगर आराम नहीं होता है, उल्टियाँ कम नहीं होती हैं, तो उस कंडीशन में आप सेकंड डोज भी दे सकते हो। अगर सेकंड डोज के बाद भी आराम नहीं होता है तो थर्ड डोज भी दे सकते हो। फिर भी आराम नहीं होता है तो फिर आपको जो है डॉक्टर को प्रिस्क्राइब करना चाहिए, डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उसके बाद ही जो है नेक्स्ट डोज लेनी चाहिए। थ्री डोज जो है नॉर्मली दे दी जा सकती है। तो इसके साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। ड्राउजीनेस यानी कि झपकी आ सकती है, नींद आ सकती है, हेडेक हो सकती है, सर में दर्द हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन कब्ज कब्ज की जो है शिकायत हो सकती है। तो इसी के साथ I hope आप सभी को ये अभी पता चल गया होगा कि आपको कितनी डोज देनी है, पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर बच्चों में vomiting हो तो कैसे उसका जो है उसको ठीक करना है, उसके लिए कौन सी मेडिसिन यूज़ करनी है। तो thank you for watching. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर भी ज़रूर करें, लाइक भी कर लें वीडियो को और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। धन्यवाद।